बंसल न्यूज पर पहला रुझान मंदसौर में पंद्रह वार्ड में कांग्रेस आगे चल रही है। अपराजिता जी, सबसे पहले आपका रिएक्शन।
बधाई, हमने तो कहा ही था कि इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को करारी हार का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि वो जनता के बीच बार बार झूठे असत्य वचन पत्र लेके जाती हैं। सत्रह साल के कुशासन का रिपोर्ट कार्ड लेके जाना चाहिए था जनता के बीच। आखिर सत्रह सालों में इन्होंने किया क्या? इनके खुद के गृह मंत्री कहते हैं फिफ्टी फोर में से फोर्टी फोर जीत रहे हैं। अरे बावन तो जिले हैं, इनको खुद ही मध्य प्रदेश की कोई हालत का अंदाजा ही नहीं है। मैं नेहा जी को बताना चाहती हूँ, प्रधानमंत्री आवास योजना, बाहर चलिए, हर चीज में कमीशन देना पड़ता है।
ये सतना, एक मिनट, मैं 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 सतना की भी इस ब्रेकिंग को कंफर्म करूंगा। क्या सतना में वार्ड नंबर नौ से कोई कांग्रेस प्रत्याशी जीता है? सतना की खबर देखते हैं। एक बड़ी खबर आपको यहां देता हूं जरा, सतना से वार्ड नंबर नौ में कांग्रेस की जीत हो गई है। आप अपनी बात कंप्लीट कीजिएगा, उसके बाद में नेहा जी आपके पास आऊंगा। अपराजिता जी अपनी बात कंप्लीट कर दीजिए।
प्रधानमंत्री आवास योजना में हर जगह कमीशन देना पड़ता है।
हम्म।
आप जाइए, राशन कार्ड आपको नहीं मिलता, उसके लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं। जो नेहा जी बात कर रही थी, एक प्रदेश कैसे एक सक्सेसफुल एबल प्रदेश बनता है। देखिए, जब भारतीय जनता पार्टी का सत्रह साल का कुशासन था तो उसमें मिलावट और माफिया पनप रहे थे। कमलनाथ जी की सरकार आई, उन्होंने मिलावट, माफिया खोर, कृषि ऋण माफी, किसानों की ऋण माफी, हमने बिजली एक रुपए प्रति यूनिट, हमने जिस तरीके से सत्ताईस से इक्यावन हजार कन्या राशि कर दी, इस प्रकार के जो वृद्धा पेंशन 300 से 600 कर दिए, इस प्रकार से काम किए हैं कमलनाथ जी
नगर पंचायत ओरछा में बीजेपी की जीत हो गई है वार्ड नंबर दो से। नेहा जी रिएक्शन आपका।
देखिए विजय जी, ये ये शुरुआती आप रुझान दिखा रहे हैं और मैं उम्मीद करती हूँ कि अपराजिता जी इसी स्पोर्ट्समैनशिप को शाम तक
की सरकार ने।
हम्म।
बरकरार रखेंगी।
बिल्कुल, the best is yet to come.
और अभी जो वो कांग्रेस पार्टी को बधाई दे रही थी उनके कार्यकर्ताओं को, यही शाम को वो बधाई भारतीय जनता पार्टी को।